Yes hello everyone welcome to my channel इस वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे GRAVITATION के एग्जाम्पल्स। एग्जाम्पल नंबर है 10.4 एंड 10.5 और चैप्टर है GRAVITATION। और यहाँ पर हम जो टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं वो है मास एंड वेट। अब मास क्या होता है? Mass is basically the quantity of matter contained in an object, यानी एक ऑब्जेक्ट के अंदर जितना भी क्वांटिटी प्रेजेंट होती है उसे हम कहते हैं मास। मास का जो एसआई यूनिट होता है दैट इज केजी। और अगर बात करें वेट की, तो कई स्टूडेंट्स को ये लगता है कि मास और वेट दोनों सेम चीजें हैं, बट ऐसा नहीं होता। Weight is a force by which all objects are attracted towards the centre of the earth. यानी कोई भी ऑब्जेक्ट अगर अर्थ की तरफ अट्रैक्ट हो रहा है तो जिस फोर्स से वो अट्रैक्ट हो रहा है उसको हम कहते हैं वेट। तो weight is basically a force, एक वो फोर्स है जिससे अर्थ के ऊपर सारे ऑब्जेक्ट्स जिस फोर्स से अट्रैक्ट हो रहे हैं। और यहाँ पर इसका जो फॉर्मूला हो जाएगा वेट का, वो होता है एम जी के equal. Weight is equal to M G. तो यहाँ पर देख लेते हैं क्या क्या वैल्यूज दी हुई हैं और कैसे क्वेश्चंस को करना है। फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर एग्जाम्पल नंबर 10.4। तो ये यहाँ पर कहता है mass of an object is 10 KG, mass की वैल्यू दी हुई है 10 KG, what is its weight on the earth. तो इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ पर मास दिया हुआ है 10 केजी और अभी मैंने आपको बताया कि वेट का फॉर्मूला क्या होता है, weight is a force, formula हो जाएगा इसका एम जी, मास को लेंगे 10 और acceleration due to gravity, G is acceleration due to gravity, ये हो जाएगा 9.8। तो सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा 98 न्यूटन। ठीक है, बहुत ही सिंपल तरीके से सॉल्व हो जाएगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल पे आते हैं 10.5। An object weighs 10 newton when measured on the surface of the earth, what would be its weight when measured on the surface of the moon? अगर एक ऑब्जेक्ट को वेट किया गया on the surface of earth और यहाँ पे जो इसका वेट निकला वो कितना निकला, 10 न्यूटन। तो हमें कैलकुलेट करना है अगर मून पे मेजर करेंगे तो उसका वेट कितना होगा। अब यहाँ पे आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होती है, जी की वैल्यू जो मून के ऊपर होती है वो वन बाय सिक्स होगी the value which is present on the surface of earth. और इस वजह से क्या होगा, अब वेट किसके ऊपर डिपेंड करता है, वेट डिपेंड करता है, आप ऊपर फॉर्मूले में देखो वेट डिपेंड करता है जी के ऊपर, इसका मतलब वेट भी वन बाय सिक्स हो जाएगा। तो ऊपर जो हमें ये हमें वेट दिया हुआ है ये weight on the surface of earth है, और अब मुझे निकालना है weight on the surface of moon. तो यहाँ पर हम लिखेंगे weight on the surface of moon is equal to one by six into में weight on the surface of earth. तो जो भी वैल्यू अर्थ पे है उसका वन बाय सिक्स कर देंगे, तो ये हो जाएगा वन बाय सिक्स इंटू में टेन। तो इसको सॉल्व करेंगे तो अप्रॉक्सीमेटली जो हमारा आंसर है it comes out to be 1.67 और क्योंकि वेट एक फोर्स है तो ऐसा यूनिट हो जाएगा न्यूटन, ठीक है। तो मैं एक बार आपको दोबारा बताना चाहता हूं यहाँ पर कि ये हमने रिलेशन कैसे निकाला। उसके लिए हमें ये वाला स्टेप याद रखना है यहाँ पर कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जो मून के ऊपर होती है वो वन बाय सिक्स होगी the acceleration due to gravity which is present on the earth. तो अगर acceleration due to gravity one by six है तो वेट भी वन बाय सिक्स हो जाएगा मून के ऊपर। और वीडियोस देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर दिए, कर देना और प्लीज़ वीडियो को शेयर कर देना। Thank you.